हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो गाईस आज की सोड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर रियल्मी मोवाईल में डाटा चालू करने पर भी इंटरनेट नहीं चला आए तो कैसे इस प्रॉलम को 100% ठीक करेंगे इस उड़ों में हम आपको बताने वाले हैं तो अगर आप चनल पर पहली बार आएं तो उडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाईस सबसे पहले आपको मोवाईल के सेटिंग्स में जाना है तो देखिए हम सेटिंग में आ चुके हैं सेटिंग में जाने के बाद सीम कार्ड एंड मोवाईल डेटा नाम की एक सेटिंग मिल जाएगी इस सेटिंग पर क्लिक कर देना है तो देखिए हमने क्लिक कर दिया क्लिक करने के बाद देखिए इंटरनेट चालो है लेकिन उपर सो नहीं कर रहा है डाटा अन है लेकिन नहीं चल रहा है तो जिस सीम में प्रॉलम आ रही है उस सीम पे क्लिक कर देना है तो हम सीम ओवन पे क्लिक करते हैं इसी में प्रॉलम आ रही है तो simone पर देखें यामने क्लिक कर दिया अब आपको आना है बैक और यहाँ पर आपको चेक कर लेना है data roaming यहाँ पर आपको चालू करनी है तो यहाँ पर आप देख सकते data roaming चालू है old car ले भी चालू है अब आपको देखिए नीचे एक option मिलेगा access point name या APN तो आप इस setting को देख लीजी आपको इस setting पे click कर देना है तो जैसे click करेंगे इस प्रकार कायेगा हो सकता यहाँ पर कुछ APN हो तो आपको सबसे पहले करना क्या है उपर देखिए या 3 dot का एक option रहेगा या नीचे reset लिखा रहेगा तो आपको इस पे click करना है और यहाँ reset access point पे click कर देना है और यहाँ पर देखिए reset कर देना है यह वाला option नीचे भी मिल सकता है आपको नीचे तो यहाँ पर भी आप click कर सकते हैं जैसे click करेंगे यहाँ पर जो stream रहेगी उसका यहाँ पर आजाएगा आप यहाँ पर click करके जैसे click कर देते हैं देखिए उपर so कर रहा internet और internet चल भी रहा यहाँ पर आप देख सकते हैं live अब guys अगर by chance नहीं चलना है फिर भी तो फिर क्या करना है उपर की side आपको plus का एक option मिलेगा या नीचे plus का एक option मिलेगा इस plus वाले option पर click करना है फिर आपको name पर click करना है उपर और यहाँ पर आपको लिखना है internet यहाँ पर देखिए मैंने कैसे लिखा है आपको ऐसे ही लिखना है internet फिर आपको apn पर click करना है दूसरे वाले पे और यहां पर भी लिखना है इंटरनेट देके इन दोनों पे इंटरनेट लिखना है फिर आपको सेव कर देना यहां से जैसे सेव कर देते हैं अब इस पे क्लिक कर देना है जैसे क्लिक कर देते हैं यहां पर आप देख सकती इंटरनेट हमारा यहां पर सेट है और उपर आप देख सकते इंटरनेट सो कर रहा है चल रहा है और कभी भी कोई प्रॉलम नहीं आएगी और देखिए अब इतना करने के बाद बैक आना है और अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट या रिबूड कर लेना है या मोबाइल को स्विच ओफ करके स्विच ओ